How to fix
OnePlus 3.
System UI not responding problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों इस वीडियो पे मैं आपको बताने वाला हूँ system UI not responding problem आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों जब भी सिस्टम यूआई स्टॉप हो जाते हैं या फिर रिस्पॉन्ड नहीं करते तो आपका फ़ोन मिसबिहेव करते, फ़ोन लेक हो जाते, ठीक है, फ़ोन बिल्कुल अटक जाते, यूज़ नहीं कर पाते, तो ऐसा प्रॉब्लम निकल के आ जाते। तो कैसे फिक्स होगा, कैसे सॉल्यूशन करना है, सब कुछ इस वीडियो पे आपको बताया जाएगा। वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन है उसको फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे करना क्या है, आप मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए। मोबाइल रिस्टार्ट करने के बाद चेक करके, ठीक है, अगर प्रॉब्लम आते हैं तो आपको नेक्स्ट सॉल्यूशन करना है, अगर फिक्स हो गया तो ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट पे आपको क्या करना है, आपको सेटिंग पर जाना है अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट आपको जाना है app and notification, see all apps, ऊपर थ्री डॉट्स में क्लिक करना है, मोर ऑप्शन पे शो, शो सिस्टम पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको टाइप कर देना है system, S Y S T E M system. तो नेक्स्ट पे आपको स्क्रॉल डाउन कर लेना है, तो आपको मिलेगा यहाँ पे सिस्टम यू आई, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों, सिस्टम यू आई को ओपन करेंगे। सबसे पहले आपको फोर्स स्टॉप करना है, ओके कर देना है। फोर्स स्टॉप करने के बाद आपको जाना है मोबाइल डेटा, ओके, आपको जाना है स्टोरेज एंड कैश, इसका कैश को क्लीन करना है। अगर स्टोरेज यहाँ पे शो कर रहा है क्लीन करने का ऑप्शन तो कर दीजिए, नहीं तो कैश को क्लीन कीजिए। उसके बाद आपको बैक करना है, ठीक है। यहाँ पे दूसरा ऑप्शन देख लेते हैं सिस्टम यूआई का, तो दूसरा ऑप्शन यहाँ पे आ, शायद हमें नहीं मिलेगा, तो एक बार चेक ही कर लेते हैं, एस वाई एस सिस्टम। तो यहाँ पे सिस्टम यूआई का बस एक ही ऑप्शन है, ठीक है। तो इसको कर लेना और उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अपना सिस्टम लॉन्चर सर्च करना है, S Y S T E M system launcher. तो यहाँ पे दोस्तों ये ऑप्शन तो नहीं मिलेगा शायद, तो हमें सर्च करना होगा लॉन्चर। तो लॉन्चर क्या होगा, वन प्लस लॉन्चर मिलेगा आपको, ठीक है। बहुत सारे डिवाइस में सिस्टम लॉन्चर होते हैं, तो मैंने बस रेंडमली कह दिया। तो वन प्लस के डिवाइस में स्पेशली वन प्लस लॉन्चर मिलेगा आपको। तो जाना है storage and cache, clear storage, tap okay, back करें। बैक करने के बाद सारे परमिशन अलाउ करें। उसके बाद दोस्तों आपको बैक करना है, बैक करने के बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करना है एंड देन चेक करके देखना है आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट करें। उसके लिए आपको पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है, पावर ऑफ के बटन को दो सेकंड क्लिक करके रखना है और ओके कर देना है। जैसे ओके करेगा आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो सेफ मोड पे रिबूट करके देखें, अगर प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं तो ठीक है, अगर उसके बाद भी प्रॉब्लम आ रहा है तो अपना जो एप्लीकेशंस वगैरह है दोस्तों मोबाइल का, उनको अपडेट करके यूज़ करें, ठीक है। साथ ही साथ आपका फ़ोन सॉफ्टवेयर अगर अपडेट नहीं है तो सिस्टम पर जाइए, सिस्टम अपडेट पर क्लिक करके सॉफ्टवेयर को अपडेट कर दीजिए। सिस्टम अपडेट करने के बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। By any chance software update कर लिया फिर भी कुछ दिनों में और प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको जाना है सेटिंग, स्क्रॉल डाउन कीजिए, सिस्टम, उसके बाद reset option, erase all data, तो आपको फैक्ट्री डेटा रीसेट कर देना होगा। मोबाइल को कम्प्लीटली रीसेट करने के बाद आपका यह प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने system UI not responding problem solve कर सकते हैं। जितना पॉसिबल सॉल्यूशन था मैंने आपको बता दिया। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.